Dear students, welcome to the Tiwari tutorial. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे class 7th NCERT science का chapter number 3 FIBRE TO FABRIC। Okay, और वीडियो स्टार्ट करने से पहले या क्लास स्टार्ट करने से पहले जो भी स्टूडेंट हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम क्लास स्टार्ट करते हैं। Now in class six you have learn about some fibre obtained from plants. अब जैसे प्रीवियस क्लासेस में आपने सिक्स्थ क्लास में पढ़ा था कि कुछ फाइबर्स जो होते हैं, रेशे जो होते हैं, वो हमें किससे मिलते हैं? प्लांट से। You also have learn that wool and silk fibre are obtained from animal. और आपने ये भी पढ़ा हुआ है कि जो वूल है और सिल्क है ये हमें किससे मिलते हैं? वूल और सिल्क एनिमल से। Now wool is obtained from the fleece hair of sheep और याक। और जो वूल जो रहता है वो हमें किससे मिलता है? शीप या याक से। जो याक के जो हेयर होते हैं उनको काट करके या उनको मतलब उनको साफ, साफ करके निकाला जाता है, उसी से वूल बनता है। Now silk fibre come from cocoons of the silk moth. अब जैसे कि आपने देखा होगा कि सिल्क मोथ जो होते हैं, जो सिल्क के जो कीड़े होते हैं, उनसे बनता है कौन सा फाइबर? सिल्क फाइबर। ठीक है। Do you know which part of the sheep body yields fibre? क्या आपको पता है कि शीप की बॉडी के कौन से पार्ट से फाइबर बनता है? Are you aware how these fibre are converted into woollen yarn that we buy from the market to night sweaters? Means अब जैसे कि ये जो वूल कहाँ से निकलता है, मतलब शीप के कौन से बॉडी पार्ट से हम वूल निकालते हैं और ये वूल मार्केट में कैसे आता है, वूल से यार्न कैसे बनते हैं, यार्न से हम फिर स्वेटर्स बनाने के लिए मार्केट से कैसे उसको खरीदते हैं। ठीक है। Do you have any idea how silk fibre are made into silk? और जैसे सिल्क फाइबर है उसको सिल्क में कैसे कन्वर्ट किया जाता है। ठीक है। So are you aware how this fibre are converted into woollen yarn that we buy from market to night sweaters? Do you have any idea how silk fibre are made into silk which is woven into saris? अब जैसे जो साड़ियाँ बनती है, जो साड़ी हम जो बनाते हैं, मतलब जो मार्केट में हमें साड़ियाँ मिलती हैं वो कैसे बनती हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि डायरेक्ट जो एनिमल से सिल्क निकलता है या वूल निकलता है उसे डायरेक्टली तो हम लेकर के ओढ़ करके पहन नहीं सकते। उसको पहले उसके यार्न्स बनाए जाते हैं, धागे बनाए जाते हैं, धागे बनाने के बाद उनको क्या किया जाता है, गुथा जाता है और गुथ करके मतलब एक तरह से क्या बनाया जाता है, उसके स्वेटर्स बनाए जाते हैं या साड़ियाँ बनाई जाती हैं। ये सारी चीज़ें हैं। So in this chapter we shall try to find answer of this question. अब इस चैप्टर में हम ये सारे क्वेश्चन पे ही डिपेंडेंट आंसर पढ़ेंगे। चलिए सबसे पहले है animal fibre, wool and silk. Animal fibre कौन से होते हैं? दो, वूल और सिल्क। वूल एंड सिल्क। ठीक है, वूल को जैसे हम कहते हैं ऊन जो होता है, ऊन होता है वूल, और जो सिल्क होता है, सिल्क को तो हिंदी में भी वैसे नॉर्मली लोग सिल्क ही कहते हैं।
चलिए, wool comes from sheep, goat, yak and some other animal. अब वूल कहाँ से मिलता है? देखिए शीप से मिलता है, गोट से मिलता है, याक से मिलता है और कुछ और भी एनिमल से जिनसे हमें, जिनसे हमें वूल मिलता है। These wool yielding animals bear hair on their body. अब जैसे ये जो वूल यील्डिंग एनिमल्स होते हैं इनकी बॉडी पे हेयर्स होते हैं, जैसे ये आप देख रहे हैं ये डायग्राम में, ये शीप के ऊपर ये हेयर्स हैं, इन्हीं से वूल बनता है। Okay, do you know why these animals have a thick coat of hair? अब आपको पता है कि इनके बॉडी पे ये थिक कोट हेयर क्यों होता है। Hair trap a lot of air. अब हेयर जो होता है मतलब क्यों, जैसे कि मान के चलिए जो एनिमल्स ज़्यादा ठंडे इलाके में रहते हैं इनको क्या होता है, ये जो हेयर्स रहते हैं इसमें एयर नहीं घुस पाती, जिसकी वजह से इनको ठंड नहीं लगती। ठीक है, जैसे हम स्वेटर पहनते तो हमें ठंड नहीं लगती, उसी प्रकार से ये जो एनिमल्स हैं इनके ऊपर जो ये हेयर्स रहते हैं इनकी वजह से इनको ठंड नहीं लगती। Air is a poor conductor of heat. अब एयर क्या है, हीट का बहुत ही पुअर कंडक्टर होता है। As you would learn in chapter 4, अब हम चैप्टर 4 में पढ़ेंगे। So hair keeps this, hair keeps these animals warm. अब ये एनिमल्स को हेयर्स क्या रखते हैं, वार्म रखते हैं, गर्म रखते हैं। Wool is derived from these hairy fibres, और इन्हीं हैरी फाइबर्स से वूल बनता है। ठीक है, चलिए एक्टिविटी देखते हैं 3.1 क्या दिया गया है। Feel the hair on your body and arms, those on your head. Do you find any difference? Which one of seem coarse and which one is soft? अब जैसे कि आपने अपनी बॉडी पे देखे हैं, बॉडी पे हेयर होते हैं, हेड पे हेयर होते हैं, ठीक है, तो उनमें डिफरेंस होता है। जैसे किसी की दाढ़ी होती है, मूछें होते हैं, सर के बाल होते हैं, तो उनमें भी क्या डिफरेंस होता है। सो हो हमें कुछ सॉफ्ट होते हैं, कुछ हार्ड होते हैं, ठीक है। Now like us the hairy skin of the sheep has two types of fibre that from its fleece. अब देखिए जो उसकी जो हैरी स्किन होती है, फ्लीस क्या होता है, एक प्रोसेस होती है जिससे हम क्या करते हैं, उसके बॉडी से जो हेयर्स होते हैं उसको हम क्लियर करते हैं। The coarse beard hair and the fine soft under hair close to the skin, the fine hair provided the fibre for making wool. अब जैसे कि मान के चलिए जो ऊपर के जो हार्ड सतह रहती है उसको बियर्ड जो हेयर रहते हैं उनको हटा दिया जाता है, बाकी जो अंदर की जो फाइन सॉफ्ट अंडर हेयर होते हैं, मतलब जो अंदर के जो हेयर्स होते हैं सॉफ्ट रहते हैं, तो जो स्किन के पास होते हैं, देखिए इधर लिखा हुआ है जो क्लोज रहते हैं स्किन के, तो fine hair provide fibre to making wool. और इसी से हम क्या करते हैं, इसी हेयर को, इसी फाइन हेयर को हम किसके लिए यूज़ करते हैं, वूल बनाने के लिए। Some breed of sheep possess only fine under hair. अब कुछ शीप की जो ब्रीड होती है वो खाली अंडर हेयर्स प्रोवाइड कराते हैं। Their parent are specially chosen to give birth to sheep which have only soft under hairs.
The process of selecting parents for obtaining special characters in their offspring such as soft under hair in sheep is termed as selective breeding. अब जैसे कि मान लीजिए इसके लिए, जैसे मान के चलिए वूल के लिए कई जगह ब्रीड, जैसे इनकी जो प्रजातियाँ होती हैं शीप्स की, तो इसके लिए अलग ही प्रजाति चुनी जाती, चूज़ की जाती है, जिनके जो हेयर्स कैसे होते हैं कुछ इस टाइप से होते हैं, सॉफ्ट अंडर हेयर होते हैं, ठीक है। तो उससे जब आगे की ब्रीड बढ़ती है तो उसी के अकॉर्डिंग वो उनके भी हेयर्स ग्रो करते हैं। चलिए आगे देखते हैं। Sheep with thick growth of hair. Now animals that yield wool. अब कौन-कौन से एनिमल है जिनसे वूल हमें मिलता है। Several breed of sheep are found in different parts of country. अब बहुत सारे प्रकार की ब्रीड्स होती है शीप की जो कंट्री के जगह जगह पाई जाती हैं। However the fleece of sheep is not the only source of wool. अब जैसे जो शीप होता है, शीप के जो फ्लीस मतलब जो उसके जो बॉडी पे हेयर रहते हैं, खाली वही सोर्स नहीं है वूल का। तो wool commonly available in market is, अब जो मार्केट में जो कॉमनली अवेलेबल वूल होता है वो क्या होता है? वो होता है शीप वूल, ठीक है। क्या होता है? Sheep wool. Yak wool is common in Tibet and Ladakh. अब जो शीप वूल है, याक वूल है, ये सबसे ज़्यादा कहाँ, मतलब कॉमन है, कॉमनली कहाँ पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं तिब्बत और लद्दाख में। Angora wool is obtained from Angora goats. अब जो अंगोरा वूल होता है ये एक टाइप की वूल होती है जो कहाँ किससे मिलती है? अंगोरा गोट से। Found in hilly region such as Jammu and Kashmir. अब ये किस एरिया में? हिली रीजन्स में पाए जाते हैं, ठंडे इलाके में पाए जाते हैं। कौन से एरिया? जम्मू एंड कश्मीर में। Wool is obtained from goat hair. अब वूल कहाँ मिलता है? गोट हेयर से। The under fur of the Kashmiri goat is soft. मतलब जो कश्मीरी गोट होते हैं उनके जो अंडर फर होते हैं वो क्या होते हैं? बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। It is woven into fine shawls called pashmina shawls. अब इसकी यूज़, इसका कहाँ यूज़ किया जाता है? कुछ शॉल्स बनते हैं, बहुत ही फाइन शॉल्स होते हैं, काफ़ी महँगे भी होते हैं, उसको किस नाम से जाना जाता है? पश्मीना शॉल्स के लिए काफ़ी कॉस्टली होते हैं। The fur hair on the body of camel is also used as wool. अब जो एमल के जो फर होते हैं, सॉरी कैमल के जो फर होते हैं उसकी बॉडी पे, वो भी किसके लिए यूज़ किए जाते हैं? एज अ वूल यूज़ किए जाते हैं। Llama and alpaca found in South America. अब जो लामा और अल्पैका है ये कहाँ पाए जाते हैं? साउथ अमेरिका में। ऑल्सो यील्ड वूल, इनसे भी हमें वूल प्रोवाइड होता है, इनसे भी हमें वूल मिलता है। चलिए एक्टिविटी टू देखिए, यहाँ पे सबके डायग्राम दिए हुए हैं। जैसे ये देखिए यहाँ पे ये यॉक दिया हुआ है, कैमल दिया हुआ है, लामा दिया है, अल्पाका दिया हुआ है, इनके सबके हेयर्स देखिए। ये अंगोरा गॉट्स है, ये सिंपल गॉट हैं। चलिए अब एक्टिविटी 3.2 देखते हैं। Collect picture of animal those hair is used as wool. अब ये सारे जो एनिमल्स है ये इन्हीं के हेयर्स यूज़ किए जाते हैं किसके लिए? वूल के लिए।
Stick them in your scrap book, उसको अपने स्क्रैप बुक में स्टिक करिए। If you are unable to get pictures try to draw them from one given in this book, और अगर आप उसे कलेक्ट ना कर पाए तो आप उसको ड्रॉ कर लीजिए ये बुक से देख करके। Now find out words for sheep, goat, camel and yak in your local languages and also in other languages in of our country. अब इनके अलग अलग नाम, किस नाम से इनको जाना जाता है अपनी कंट्रीज़ में और अलग कंट्रीज़ में किसको, शीप, गोट और कैमल को और याक को अलग अलग नामों से किस नाम से जाना जाता है उसको मेंशन करिए, ठीक है। ये आपकी एक्टिविटी है 3.2। अब इसमें आगे क्या दिया गया है, activity 3.3, procure outline map of India and the world, find out and mark the place on the map where you find animal that provide wool. अब देखिए, अब कंट्री का मैप लीजिए इंडिया का और वर्ल्ड का, उसमें भी आप मार्क करिए कौन-कौन सी प्लेसेस है, कौन-कौन से जंगल हैं साउथ अमेरिका में, अमेरिका में या ऑस्ट्रेलिया, कहीं पे भी, कि कौन-कौन सी जगह पे ये वूल यील्डिंग एनिमल्स पाए जाते हैं और उनको आपको क्या करना है, मार्क करना है और प्लेसेस मेंशन करनी। Use different colour to denote the location for different wool yielding animal, और डिफरेंट अलग-अलग कलर यूज़ करिएगा अलग-अलग एनिमल्स के लिए, ठीक है। चलिए ये एनिमल्स की डायग्राम्स देख लीजिए किस टाइप से हैं। चलिए next, from fibre to wool. अब हमें फाइबर तो मिल जाता है, फाइबर से हम उसको वूल में कैसे कन्वर्ट करते हैं। फाइबर मीन्स जो वूल है उसको हम मतलब फाइबर से हम उसको वूल में कैसे कन्वर्ट करेंगे। For obtaining wool, wool obtain करने के लिए sheep are reared, their hair is cut and processed into wool. अब जैसे जो शीप होती है, शीप के जो हेयर होते हैं उसको कट किए जाते हैं और उसको प्रोसेस में डाल दिया जाता है, किसके लिए, वूल बनाने के लिए। Let us learn about this process. अब इसकी प्रोसेस किस प्रकार से होती है वो देखिए। Rearing and breeding of sheep, पहले क्या करा जाता है, जो उसकी मतलब ब्रीडिंग देखी जाती है, मतलब किस प्रजाति का ये शीप है, फिर उसको मतलब पाला भी जाता है, पाल करके रखा जाता है। Then if you travel to the hills in Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh, Uttaranchal, Arunachal Pradesh and Sikkim और the plain of Haryana, Punjab, Rajasthan, Gujarat, you, अब ये इतने एरिया जब आप जाएंगे, you can see shepherds taking their herds of sheep for grazing. अब जो शेफर्ड्स होते हैं, जो चरवाहे होते हैं, वो क्या करते हैं, अपनी जो शीप्स होती हैं, जो अपनी भेड़ें होती हैं, इनको लेकर के चराने लेकर के चलते हैं। Sheep are herbivorous and prefer grass and leaves. Sheep जो होती है वो हार्बीवोरस एनिमल्स होती हैं, मतलब वो क्या है, सिर्फ घास पत्ते खाती हैं, इसलिए वो हार्बीवोरस है। और ये क्या खाती हैं ज़्यादातर, घास और पत्ते। अपार्ट फ्रॉम ग्रेजिंग शीप, मतलब उनको चराने के अलावा rearing also feed them on a mixture of pulses, और उसको क्या खिलाया जाता है, किस कुछ प्रकार के पल्स भी खिलाए जाते हैं, जैसे कॉर्न है, ज्वार है, ऑयल केक्स हैं, ठीक है। Material left taking out oil from seed. And एंड मिनरल्स, मतलब उनको क्या, जैसे ये कॉर्न्स है, ज्वार है, ऑयल केक मटेरियल जो उसमें बच जाता है, मतलब ऑयल निकालते हैं, जैसे सोयाबीन का ऑयल निकालते हैं तो जो रिमेनिंग बच जाता है उसको भी खिलाते हैं ताकि उनसे इनको क्या मिलता है, मिनरल्स और proteins. In winter sheep are kept indoors and fed on a leaves. अब जो विंटर टाइम में क्या होता है, शीप्स को क्या कहा जाता है, मतलब कहाँ रखा जाता है उनको, मतलब इंडोर्स मतलब घर के मतलब घर या जो भी उनका बनाया जाता है जो शीप्स को रखने के लिए, उसके वो अंदर रखते हैं। ग्रेन एंड ड्राई फोडर्स, देख sheep are reared in many parts of our country for wool. अब अपने इंडिया या अपनी कंट्री के मैनी पार्ट्स में, कई जगह पार्ट्स में शीप्स को क्या किया जाता है, पाला जाता है, रखा जाता है, किसके लिए, वूल ऑब्टेन करने के लिए, वूल बनाने के लिए। Table 3.1 gives the name of some breed of sheep reared in our country for producing wool. अब टेबल 3.1 में बताया गया है कि शीप्स को कौन कौन अपनी कंट्री में किस प्रकार के शीप्स के ब्रीड हैं वूल प्रोड्यूस करने के लिए। The quality and texture of fibre obtain from the from them is also indicate in the table. और ये सारी भी मतलब कौन कौन सी क्वालिटी है, कौन से फाइबर हैं वो ऑब्टेन होते हैं उनसे, ये भी टेबल में इंडिकेट किया गया है। 3.1 टेबल ये वाली है, ठीक है। Certain breed of sheep have thick coat of hair on their body which yields good quality of wool in large quantity. अब कुछ जो होते हैं, कुछ ब्रीड जो होती है शीप की, उनकी जो हेयर्स होते हैं वो क्या होते हैं, थिक होते हैं, थिक कोट हेयर होता है उनकी बॉडी पे, जो कि एक गुड क्वालिटी का वूल प्रोड्यूस करता है या उसमें और लार्ज क्वांटिटी में मतलब वूल मिल सकता है। जैसे ये टेबल देखिए, टेबल ये दी गई है, जैसे नेम दिया ब्रीड लोही, रामपुर बुशर, नाली, फिर बखरावल, मारवाड़ी, फिर पाटनवाड़ी। अब इनकी जो वूल की क्वालिटी है good quality, brown fleece, carpet wool for woollen shawls, coarse wool and for hosiery. अब ये कहाँ कहाँ मिलते हैं अपने राजस्थान, पंजाब, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, जम्मू कश्मीर, ये और ये गुजरात में, ठीक है। तो ये हो गई टेबल, इसको देख लीजिएगा। Now mention earlier these sheeps are selective breed which one parent being a sheep of good breed. अब ये जो सेलेक्टिव ब्रीड जो होते हैं, इनके जो पेरेंट्स होते हैं ये क्या होते हैं, गुड ब्रीड के, ठीक है। गुड गुड ब्रीड से इनको क्रॉस करवाया जाता है ताकि ये एक सेलेक्टिव ब्रीड ही इनसे जन्म ले, ठीक है। Once the reared sheep have developed a thick growth of hair. अब एक बार जब एक रियर्ड शिप को रियर किया जाता है या पाला जाता है, जब उसकी एक अच्छी थिक ग्रोथ ऑफ हेयर हो जाती है, hair shaved off and getting wool, और उस हेयर को क्या किया जाता है, शेव करके या उसको कट करके उसको काय में कन्वर्ट किया जाता है, वूल में कन्वर्ट किया जाता है, वूल हमें मिलता है। प्रोसेसिंग फाइबर इनटू वूल। अब फाइबर को वूल में कैसे प्रोसेस किया जाता है ये देखते हैं।
Now the wool which is used for knitting, sweater और wearing shawls in the finished products of of a long process which involves the following steps. अब जैसे हम देखते हैं वूल जो भेड़ और शीप्स वगैरह इन पर से जो वूल निकाले जाते हैं उनको डायरेक्ट मतलब जो फाइबर निकाला जाता है फैब्रिक, उसको डायरेक्ट नहीं हम पहन सकते, डायरेक्ट यूज़ नहीं कर सकते। उसको पहले क्या करना पड़ता है, स्टेप बाय स्टेप उनका मतलब उनकी स्टेप्स होती है जिसमें वो क्या होता है, पहले उनकी सफाई होती है, फिर उन्हें वूल्स में बनाया जाता है, फिर उनके रेशे बनते हैं, रेशे से फिर उन्हें मतलब पिरोया, पिरोना या फिर कह सकते हैं मतलब उन्हें गूंथना या उनको एक तरह से स्वेटर में कन्वर्ट करना है, स्वेटर बनाना है, शॉल बनाना, ये सारी चीज़ें। तो जब हम इसको स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। स्टेप वन क्या है, the fleece of the the fleece of the sheep along with a thin layer of skin removed from its body, the process is called shearing. अब जैसे पहली प्रोसेस होती है शियरिंग, मतलब जो शीप होती है उनकी बॉडी पे से जो मतलब हेयर्स हैं उनको क्या किया जाता है, शेव किया जाता है, साफ साफ किया जाता है या कट किया जाता है, उसको हम कहते हैं शियरिंग, ठीक है। Now machine similar to those by barbers use to shave hair off. जैसे हम नॉर्मली जो मशीन यूज़ करते हैं, जो आपने ट्रिमर देखा होगा या आ, मतलब जो ब्लेड्स वगैरह होती हैं, उससे भी ये इसको क्या करते हैं, बेसिकली इसको कैसे करते हैं, ट्रिमर से किया जाता है, ठीक है। Hair are remove during a hot weather, this enable sheep to survive without their protective coat of hair. अब जैसे क्या होता है, जो ये हेयर होते हैं इनको कब रिमूव किया जाता है, गर्मियों में। क्यों? क्योंकि मान लीजिए अगर ठंडियों में इसको रिमूव कर दिया जाएगा तो बेचारे जानवर ठंड से मर जाएंगे, तो इसलिए इसको गर्मियों में रिमूव किया जाता है ताकि उनको क्या रहे, गर्मियों में ज़्यादा ठंड ना लगे और कुछ समय बाद उनकी हेयर्स वापस ग्रो कर जाते हैं, ठीक है। Then the hair provide woollen fibre. अब हेयर क्या प्रोवाइड करते हैं हमें, वुलन फाइबर प्रोवाइड करते हैं। Woollen fibre are then process to obtain woollen yarn. अब वुलन फाइबर से हम उसको काय में कन्वर्ट करते हैं, वुलन यार्न में। यार्न मीन्स क्या होता है, उसके धागे। Now shearing does not hurt the sheep just as it does not hurt when you get a hair cut और your father shave his beard. अब जैसे कि जो इनकी जो शेयरिंग होती है, शेयरिंग प्रोसेस में इनको हर्ट नहीं होता, कोई नुकसान नहीं होता, दर्द नहीं होता। क्यों? क्योंकि बालों को काटने से, जैसे नेल्स काटते हैं, बाल काटते हैं, तो उसमें कोई दर्द नहीं होता, उसी टाइप से इनको भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती। जैसे हम अपने हेयर कट करते हैं या आपके फादर्स वगैरह जो अपनी दाढ़ी वगैरह बनाते हैं तो उसमें उन्हें कोई नुकसान नहीं होता या कोई हर्ट नहीं होता। उसी टाइप से एनिमल्स जो हैं, ये मीन्स गोट है, शीप्स हैं, इनको भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती। Do you know why the upper most layer of the skin is dead? जो अपर मोस्ट लेयर होती है स्किन की वो डेड क्यों होती है? Also the hair of sheep grow again just as you hair does. और जो मतलब अपर मोस्ट लेयर स्किन की डेड की होती है, मान के चले अगर हम अपने हाथ को काटेंगे, हाथ को कट करेंगे तो ब्लड निकल जाएगा, बट अपर मोस्ट जितनी भी लेयर होती है, चाहे सर के बाल देख लीजिए या हाथ पाँव के बाल देख लीजिए, वो ऑटोमेटिक, या नेल्स देख लीजिए, जो भी एज रहता है उस पर से क्या होता है, वो डेड होता है, डेड पार्ट, ठीक है। और जो शिप्स के जब हम बाल काटते हैं तो वापस से कैसे ग्रो कर जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं इसको।
अब आते हैं हम सेकेंड स्टेप पे। स्टेप टू है the sheared skin with hair is thoroughly washed in tanks to remove grease dust and dirt. अब वो जो हमने रेशे मतलब जो उसके हेयर्स निकाले हुए थे, साफ़ किए हुए थे या कट किए हुए थे, उसको हम क्या करते हैं, धोने के लिए डाल देते हैं। कहाँ पे? टैंक्स में। बड़े बड़े टैंक्स होते हैं, उसमें से क्या रिमूव करने के लिए, जो ग्रीस है, डस्ट है, डर्ट है, मतलब जो भी गंदगी है, धूल मिट्टी जो भी है, वो सब निकल जाता है। This is called scouring. इसको क्या कहते हैं हम? स्कॉरिंग कहते हैं, ठीक है। Now days scouring is done by machine. आजकल के टाइम में स्कोरिंग कैसे होती है? मशीन से होती है, ठीक है। पहला था शेयरिंग, दूसरा था स्कोरिंग। थर्ड स्टेप आता है after scouring sorting is done. मतलब सॉर्टिंग क्या होता है, उसको अलग अलग डिवाइड करना। The hairy skin is sent to the factory where hair of different texture are separated और सॉर्टेड। अब जैसे कि सॉर्टिंग क्या होता है, जैसे कि मान के चलिए जब हमने उन यान मतलब उन फैब्रिक्स को धो लिया, धोने के बाद उसको क्या किया जाता है कि मतलब जैसे किस किस क्वालिटी के अलग अलग टाइप के, जैसे डिफरेंट ये देखा है डिफरेंट टेक्सचर के जो हेयर रहते हैं उनको सेपरेट किया जाता है, अलग अलग रखा जाता है। Now step four, the small fluffy fibre called burrs are picked out from hair. These are the same burrs which which sometime appears on your sweater. अब देखिए बर्ड्स क्या होता है, बर्ड्स मीन्स होता है जैसे कुछ रेशे जो छूट जाते हैं, जैसे हमारे सर्दियों में हम स्वेटर पहनते हैं उस पर आप देखेंगे कभी-कभी रुइयाँ निकलती हैं, धागे टाइप दिखते हैं, मतलब रुई जैसे, तो उसको क्या कहा जाता है, उनको बर्ड्स कहा जाता है। तो उसको भी क्या करते हैं, ये उसको क्या करते हैं, पिक करते हैं। The fibre are scoured again and dried, this is wool ready to drawn into fibre. अब क्या होता है, जो इसको फिर से वापस मतलब जैसे धोया जाता है, धोने के बाद इसके जो बर्ड्स होते हैं उनको क्लियर किया जाता है और फिर उसको किसके लिए तैयार किया जाता है, उनको यार्न के लिए, मतलब उनको धागे बनाने के लिए, रेशे बनाने के लिए उसको रेडी किया जाता है। ड्रॉन इनटू फाइबर मतलब उसके रेशे बनाने के लिए उनको तैयार किया जाता है। देन फिफ्थ स्टेप होती है the fibre can be dyed in various colour. अब फाइबर को अलग अलग कलर में डाइड किया जाता है, मतलब उनको अलग अलग कलर में मतलब रंगा जाता है। As the natural fleece of sheep and goats is black, brown and white. अब जैसे कि जो नेचुरल जो फ्लीश होते हैं वो क्या होते हैं, मैक्सिमम या तो ब्लैक होंगे या ब्राउन होंगे या वाइट होंगे, लाल पीले हरे नीले नहीं होते हैं, ठीक है। तो इसीलिए क्या करेंगे, अब इसको पहले डाइट करेंगे अलग अलग कलर में, आप जिस कलर में चाहें लाल पीला हरा नीला काला या जो भी कलर है उसमें इसको क्या करेंगे, डाई करेंगे, ठीक है। सो इसके बाद नेक्स्ट स्टेप आती है, मतलब उनको सिर्फ धागों को कलर किया जाएगा। Then fibre are strained, combed and rolled into yarn. अब उसको क्या किया जाएगा, सीधा स्ट्रेट किया जाएगा, कॉम्ड किया जाएगा, मतलब उसे एकदम कंघी जैसे हम कंघी करते हैं तो बालों कैसे जमाते हैं उसको जमाया जाएगा, एंड रोल्ड इनटू यार्न, और उसको काय में आपने देखा होगा जो ऊन रहते हैं उनके जो गोले बनते हैं उसको उसमें यार्न किया जाता है, ठीक है, उनको रोल किया जाता है। The longer fibre are made into wall for wool for sweaters and shorten fibre are use as spun and woven into the clothes. अब जैसे जो बड़े बड़े फाइबर होते हैं उनको किसके लिए यूज़ किया जाता है, जो लंबे लंबे फाइबर रहते हैं वूल्स, उनको किसके लिए यूज़ किया जाता है, स्वेटर्स के लिए। And the shorter fibre, shorter fibre रहते हैं जो स्पून एंड वोवन, मतलब उसमें कपड़े बनाने के लिए उसको यूज़ किया जाता है, जो शॉर्टन फाइबर्स होते हैं, ठीक है। चलिए अगली स्टेप देखते देखिए ये पूरी स्टेप दी गई है। पहले क्या किया जाता है, इसकी बॉडी पे से ये हटाया जाता है, ठीक है, स्टेप वन। फिर दूसरी इसको पानी में मतलब रख करके स्कोरिंग किया जाता है या साफ़ किया जाता है, ठीक है। फिर थर्ड स्टेप होता है इनके स्कोरिंग मशीनों से इसके रेशे बनाए जाते हैं, ठीक है। रेशे बनाने के बाद इनको ये रोल कर दिया जाता है ऐसे इस टाइप से। चलिए आगे देखते हैं ऑक्यूपेशनल हैजार्ड। अब जैसे क्या होता है, ऑक्यूपेशन मीन्स क्या, इनका जो काम करने का जो तरीका होता है, या ऑक्यूपेशन मतलब एक तरह से किसी की जॉब होती है। अब देखिए वूल इंडस्ट्री, वूल इंडस्ट्री का काम क्या है, ये उनका ऑक्यूपेशन है। Is an important means of livelihood for many people in our country. अब जैसे वूल इंडस्ट्री होती है कि कई लोगों के जीवन या रोज़मर्रा के लिए बहुत ज़रूरी होती है, but sorter job is risky as sometimes they get infected by bacterium anthrax. अब जैसे कि इसमें क्या होता है, वूल इंडस्ट्री में क्या होता है कि ये एक बैक्टीरिया होता है एंथ्रेक्स, इससे ये क्या हो सकते हैं, इन्फेक्ट हो सकते हैं, which cause a fatal blood disease. इससे ब्लड डिजीज़ भी हो सकता है कॉल्ड सॉर्टर डिजीज़, इसको जिसको हम क्या कहते हैं, सॉर्टर डिजीज़ कहते हैं। Such risk faced by worker if any industry are called occupational hazard. अब जैसे ऑक्यूपेशनल हैजार्ड मतलब कोई भी नुकसान, हैजार्ड मीन्स क्या होता है, कोई बड़ा भारी नुकसान, ठीक है। सो, क्या हो सकता है, बीमारी हो सकती है एंथ्रेक्स नामक या सॉर्टर डिजीज़, ठीक है। तो इसीलिए जिस जिस कंपनी में इस टाइप का कुछ रहता है तो उसको क्या कहा जाता है, इस जो इंडस्ट्री को ऑक्यूपेशनल हैजार्ड। चलिए नेक्स्ट देखते हैं exercise activity 3.4। Debate amongst your classmate whether it is fair on the part of humans to rear sheep and chop off hair for getting wool. अब देखिए एक डिबेट करनी है अपने क्लासमेट्स हैं कि whether if the hair of a part of humans to rear sheep, हम अगर ह्यूमंस का किस टाइप से शीप्स जैसे हम रियर करते हैं उस टाइप से ह्यूमंस के जो हेयर्स के हैं chop off their hairs and getting wool, तो क्या उससे वूल निकल सकता है, तो इसके बारे में आपको डिस्कस करना है। Now silk 3.2, silk fibre are also animal fibre. Silk fibre भी क्या होता है, एक ऑल्सो एनिमल फाइबर होता है। Silk worm spin the silk fibre, और ये किससे बनता है, कौन बनाता है इसको, सिल्क वॉर्म नाम का एक कीड़ा होता है, इंसेक्ट होता है, जिसकी जिस जो क्या बनाता है, silk fibres. The rearing of silk worm obtaining silk is called sericulture. अब जैसे मतलब सिल्क वॉर्म को पालना या उसको उसकी रियरिंग करना या उसकी देखभाल करना, और उस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, सेरीकल्चर, मीन्स सिल्क वॉर्म को पालना। Find out from Your mother, aunt, grandmother the kind of silk saris they have, list the kinds of silk. और उस, आप अपने मदर या आंट या ग्रैंड मदर से जाके फाइंड आउट करिए कि उनके पास कौन-कौन सी सिल्क की साड़ियाँ और ये कितने डिफरेंट काइंड्स के होते हैं। Before we discuss the process of obtaining silk, it is necessary to know interesting life history of the silk moth. अब एक सिल्क मॉथ की एक लाइफ हिस्ट्री होती है, जो सिल्क वॉर्म कीड़ा होता है उसकी एक लाइफ हिस्ट्री होती है, वो देख लेते हैं क्या है वो। देखिए कैसे इसका जन्म होता है, कैसे वो होता है। The female silk moth lays egg. जो फीमेल सिल्क मॉथ होती है वो क्या देती है, अंडे देती है। From which hatch larva which are called caterpillars और सिल्क वॉर्म। उसमें से जो लार्वा निकलता है वो क्या, क्या कहते हैं हम उनको, या तो कैटरपिलर और सिल्क वॉर्म कहा जाता है। They grow size and when the caterpillar is ready to enter the next stage of its life history called pupa. और जैसे ही कैटरपिलर से सिल्क वॉर्म उसकी लाइफ हिस्ट्री में थोड़ा और एक स्टेज आगे जाता है तो उनको वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, उसको क्या कहा जाता है, pupa. It first weaves a net to hold itself. मतलब वो क्या करता है, वो अपने लिए एक नेट बनाता है खुद को होल्ड करने के लिए। Then it swings it head from side to side in the form of figure of eight. Eight figure में आप देखिएगा, फिगर एट में जो दिया हुआ है। During this movement of head the caterpillar secretes fibre made of protein. Okay, चलिए देखिए किस टाइप से ये, इस टाइप से कुछ इसका कुछ वो रहता है। ये है मेल और ये है female. Then eggs on mulberry leaves, ये मलबरी लीव्स पे इसके एग्स देते हैं और ये इससे जन्म लेता है सिल्क वॉर्म। फिर इसके अगले स्टेप क्या होती है, ये होता है ये कोकोन, और कोकोन विथ डेवलपिंग मॉथ, ये किसमें डेवलप हो रहा है, मॉथ में, ठीक है। Now protein which hardens on exposure to air and become silk fibre. और ये किससे, मतलब जो ये हार्ड धीरे धीरे एयर से हार्ड हो जाता है और हार्ड होकर ये किसमें कन्वर्ट हो जाता है, सिल्क फाइबर में। Soon they caterpillar completely cover itself by silk fibre and turns in pupa. अब जो कैटरपिलर रहता है वो सिल्क फाइबर में खुद को कम्प्लीटली ऐसे करके यूँ कवर कर लेता है, ठीक है। कवर करके ये किसमें कन्वर्ट हो जाता है, प्यूपा में। This covering is known as cocoon, और इसको क्या कहा जाता है, कॉकून, ठीक है। The further development of the pupa into moth continues inside the cocoon, और कोकून के अंदर ये धीरे धीरे कंटिन्यू क्या होता है, डेवलप होता है, बढ़ता है, कंटिन्यू बढ़ता है। Silk fibre are used for weaving silk cloth. Silk fibre almost किसके लिए किया जाता है, सिल्क क्लोथ बनाने के लिए। Can the can you imagine that the soft silk yarn is strong as comparable thread of steel. अब क्या आप इमेजिन कर सकते हैं जो इतना सॉफ्ट सिल्क यार्न है जो कि एक छोटे से इंसेक्ट द्वारा बनाया जाता है, वो स्टील थ्रेड से भी काफ़ी मजबूत होता है। कैसे, देखते हैं। The silk yarn thread is obtained from the cocoon of silk moth. मतलब ये कहाँ से मिलता है जो सिल्क थ्रेड हमें सिल्क मॉथ से मिलता है। There is variety of silk moth which look very different from one another and silk yarn they yield is different in texture, coarse, smoothie, shiny. ठीक है, मतलब जो सिल्क यार्न होते हैं, मतलब जो सिल्क यार्न्स जो बनते हैं ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं, इनके कोर्स अलग होते हैं, स्मूथ होते हैं, शाइनी होते हैं, ठीक है, अलग अलग टेक्सचर होते हैं। तो ये कोकोन भी डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, जो ये इंसेक्ट्स है वो भी डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। दस tussar silk, muga silk, Kosa silk, ये इनके अलग अलग नाम दिए हुए हैं। Tussar silk, muga silk and Kosa silk etcetera are obtained from cocoons. ये कहाँ से मिलते हैं हमें? कोकून से, spun by different types of moths, जो कि कहाँ से बनते हैं? डिफरेंट टाइप्स ऑफ मॉथ्स हैं। The most common silk moth is mulberry silk moth. सबसे कॉमन जो सिल्क मॉथ होता है उसको हम कहते हैं मलबरी सिल्क मॉथ, जो सबसे कॉमन है। The silk fibre from the cocoon of this moth is soft. अब जो इस मॉथ से जो सिल्क फाइबर बनता है वो बहुत ही सॉफ्ट होता है, लस्चरस होता है, लस्चरस में उसमें अच्छा शाइन होता है, इलास्टिक होता है, मतलब वो काफ़ी लचीला होता है, and can be dyed in beautiful colour, और उनको हम अलग अलग अच्छे कलर में डाई कर सकते हैं। नाउ सेरिकल्चर और culture of silk worm is very good very old occupation in India. आप देखिए सेरिकल्चर हुआ या कल्चर ऑफ सिल्क वॉर्म बहुत ही पुराना ऑक्यूपेशन है हमारे कहाँ पे, इंडिया में। India process produced plenty of silk on commercial scale. अब इंडिया कॉमर्शियल स्केल पे बहुत सारे क्या प्रोड्यूस करता है, सिल्क, ठीक है। Now activity 3.5, collect the piece of silk cloth on various types and paste them in your scrapbook. You can find them in a tailor's shop among this heap of waste cut pieces. तो ये आपके लिए एक तरह से एक्टिविटी है जो कि आपको करनी है कि अपने घर पे जितने भी सिल्क के जो क्लॉथ्स हैं उनको कलेक्ट करना है अलग-अलग और अपने स्क्रैप बुक में चिपकाना है। पूरी साड़ी नहीं चिपकाना, हल्का सा पीस कट करके, ठीक है। चलिए देखिए, take help of your mother, aunt, teacher and identify the types of silk. मतलब अपने मदर, टीचर या आंट की हेल्प लेकर के आप उसको आइडेंटिफाई करिए अलग-अलग part, such as mulberry silk, tussar silk, eri silk, muga silk, मतलब कौन-कौन से उनके टाइप्स होते हैं। Compare the texture of these silks with that of artificial silk pieces, और इससे कंपेयर करिए किससे, आर्टिफिशियल सिल्क पीसेस से, विच कंटेन सिंथेटिक फाइबर, जिसमें क्या होता है आर्टिफिशियल सिल्क में सिंथेटिक फाइबर होता है। Try and collect picture of different moths whose caterpillars provide the various types of silk, और कोशिश करिए डिफरेंट टाइप्स ऑफ मॉथ्स को फाइंड करने के लिए और कैटरपिलर्स को जो कि अलग-अलग सिल्क प्रोवाइड करवाते हैं। Now activity 3.6, Take an artificial synthetic silk thread and pure silk thread. एक आर्टिफिशियल सिल्क थ्रेड लीजिए और एक प्योर सिल्क थ्रेड लीजिए। बर्न दीज थ्रेड्स केयरफुली, उन्हें अच्छे से जलाइए, मतलब carefully. Did you notice any difference in the smell while burning? जब वो जलते हैं तो उनमें कोई स्मेल में डिफरेंस आती है। Now burn a woollen fibre carefully. Did it smell like burning और artificial silk of that pure silk? मतलब फिर उसके बाद वुलन फाइबर को भी जला करके देखें तो क्या इनकी स्मेल किसके जैसी लगती है, आर्टिफिशियल सिल्क जैसी या प्योर सिल्क जैसी। कैन यू एक्सप्लेन वाई? तो आपको वो एक्सप्लेन भी करना है। To remember when the cocoon stage is reached in the life of history of silk moth, try the following activity. तो ये उस टाइम पे ही ये सारी एक्टिविटी आप कर सकते हैं। देखिए now activity 3.7, photocopy 3.9, cut our pictures of the stages of the life history of silk. मतलब जो 3.9 जो दिया गया है फिगर, उसके जो पिक्चर्स हैं उनको कट करिए, जो कि लाइफ हिस्ट्री ऑफ किसकी दी गई है, सिल्क मॉथ की। And paste them on a piece of cardboard on chart paper, jumble them, और उसको जंबल्स में जमाइए। Now try to arrange the stages in the correct sequence in the cyclic form. Cyclic form में उसे मतलब पहले जंबल आगे पीछे करके जमा दीजिए और फिर उन्हें साइक्लिक फॉर्म में अरेंज करिए। Whoever does it faster wins, जिसने भी जल्दी किया वो जीत जाएगा। You may also describe the life history of your own words, write down in your scrap book. और इसकी जो लाइफ हिस्ट्री है वो अपने ओन वर्ड्स में आपको लिखना है, ठीक है। Now in India women are significantly involve in various kind of industrial related to silk production. जैसे इंडिया में क्या है, वुमेन्स अलग अलग मतलब काइंड की इंडस्ट्रीज जो हैं सिल्क की उसमें इन्वॉल्व हैं। These are rearing of silk worm, क्या हो सकता है, rearing of silk worm, reeling of silk from cocoon and processing the raw silk from the fibre. मतलब ये सारे काम है होते हैं इनके, जैसे कि सिल्क, सिल्क वॉर्म को रियर करना, फिर सिल्क कोकोन से सिल्क को निकालना और प्रोसेसिंग करना, रॉ सिल्क इनटू फाइबर में कन्वर्ट करना। By their enterprise they contribute to the nation economy, और ये इनके काम से ही अपने इकोनॉमी से किसको, नेशन को कंट्रीब्यूट कर रही हैं। China leads the world in silk production, China जो है सिल्क प्रोडक्शन में वर्ल्ड को लीड कर रहा है। India is also rank among the leading silk produce, uh, producing country, और इंडिया भी मतलब सिल्क प्रोड्यूसिंग कंट्री में काफ़ी लीडिंग में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, फ्रॉम कोकोन टू सिल्क। अब कोकोन टू सिल्क कैसे बनता है देखिए। For obtaining silk moth are reared, मतलब सिल्क पाने के लिए हमें मॉथ्स को क्या करना पड़ता है, पालना पड़ता है। And their cocoon are collected to get silk thread, और इनके कोकोन से हमें क्या मिलता है, सिल्क थ्रेड्स मिलते हैं। Now rearing of silk worm कैसे करते हैं, a female silk moth lays hundreds of eggs at a time. अब जैसे ये फीमेल मॉथ दिख रहा है आपको, सिल्क मॉथ है, ये एक टाइम में समथिंग कितने एग्स देते हैं, 100 एग्स देते हैं।
The eggs are sorted carefully on a strip of a cloth or paper and silk sold to silk worm farmers. अब ये क्या करिए, अगर इसको ये जैसे लीव्स पे होते हैं, इनको लीव्स पे से कलेक्ट करके एक पेपर पे रख करके इनको किसको सेल कर दीजिए, सिल्क वॉर्म फार्मर्स को। Now the farmers keep egg keep eggs under hygienic condition, और फार्मर क्या करते हैं, उन एग को हाइजेनिक कंडीशन में रखते हैं and under suitable condition of temperature and humidity. मतलब जो सुटेबल उनके लिए कं-, अ, क्या होता है, टेम्परेचर होता है, कंडीशन होती है, ह्यूमिडिटी होती है, उसमें उसको रखते हैं। The eggs are warmed to suitable temperature for the larva and to hatch from eggs. अब क्या होता है, मतलब वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, लार्वा में कन्वर्ट हो जाता है, ताकि वो एग से वो निकल सकें। This is done when mulberry trees bear a fresh crop of leaves. ये कब पॉसिबल है, जब मलबरी ट्रीज हो जो होते हैं उनसे जो क्या लेके आए, फ्रेश क्रॉप्स ऑफ लीव्स, ठीक है। The larva called caterpillar, larva जिसको हम कैटरपिलर कहते हैं या सिल्क वॉर्म कहते हैं, eat day and night and increase enormously size. मतलब वो उस पेड़ की जो पत्तियाँ हैं, उसको जो ताज़ी पत्तियाँ हैं किसकी, मलबरी ट्रीज़ की, उसको बहुत खाते हैं डे एंड नाइट, और एनॉर्मसली उनका साइज़ इंक्रीज़ होते जाता है, ठीक है। जैसे ये दिख रहा है आपको, ये एग्स देते हैं, ये एग्स कुछ ऐसे इस टाइप से ये पत्तियों को ये खाना स्टार्ट करे। ये मलबरी लीव्स हैं और ये उसके अंडे हैं, ठीक है, ये कोकून्स हैं, sorry. Now rearing of silk worm, ये इस टाइप से। नाउ डिस्कवरी ऑफ सिल्क देख लेते हैं। The exact time of discovery of silk is perhaps unknown, मतलब एग्जैक्ट टाइम तो इसका नहीं मालूम, but according to an old age Chinese legend the empress Sai Lung Chi was asked by the emperor Huang Ti to find the cause of damage leaves of mulberry tree growing on their garden. मतलब उनने किसी से पूछा कि जो हमारी ट्री गार्डन में जो मलबरी ट्री है उसके जो लीव्स हैं वो डैमेज हो रहे हैं, तो वो किस वजह से हो रहे हैं। The एम्प्रे, the empress found white worms eating up mulberry leaves. तो एम्प्रेस ने क्या देखा कि जो कुछ वाइट कलर के वॉर्म्स है वो क्या कर रहे हैं, पेड़ों की पत्तियों को, मलबरी लीव्स को खा रहे हैं। She also notice that they were spinning shiny cocoons around them. और ये वो भी देख रहे हैं कि वो अपने आसपास क्या कर रहे हैं, एक स-, वो बुन रहे हैं क्या, एक स्पिन कर रहे हैं किस चीज़ को, शाइनी कुकून्स को। Accidentally a cocoon dropped into the cup of tea. और एक्सीडेंटली एक जो क्या था, एक कुकून था, वो एक कप ऑफ टी में गिर गया। And tangle a delicate thread separated from the cocoon. अब ये क्या है कि जो जब वो कोकून उसमें गिरा तो वो काय में कन्वर्ट हो गया, एक डेलिकेट थ्रेड, एक सिं-, सीधे सिंपल थ्रेड्स में। Silk industry began in China and, और उसके बाद जब वो थ्रेड में कन्वर्ट हो गया तो वो थ्रेड उनको देख के अच्छा लगा होगा, वो मजबूत भी होगा। देन सिल्क इंडस्ट्री कहाँ, वहाँ चाइना में बिगेन हो गई। Was kept closely guarded secret for hundreds of years, मतलब ये समथिंग हंड्रेड ऑफ ईयर्स इन्हें हो चुके हैं। Later on traders and travellers introduce silk to other countries. उसके बाद जो कौन थे? ट्रैवलर्स और ट्रेडर्स जो थे, उन्होंने इस कंट्री के जगह जगह इसका प्रचार प्रसार किया। The route they travelled is still called silk route, और जिस रूट से ये आना जाना करते थे उसका नाम भी आज के टाइम में सिल्क रूट रखा है। ठीक है, चलिए आगे देखिए। The larva are kept in clean bamboo tray along with freshly chopped mulberry leaves. जो लार्वा है उनको कहाँ रखा जाता है? बम्बू ट्रेज में, जो कि किसमें रहते हैं? फ्रेशी चॉप्ड मलबरी ट्रीज की जो लीव्स होती हैं, मलबरी लीव्स में जो फ्रेश मलबरी लीव्स होते हैं। After 25 to 30 days the caterpillar stop eating and move to a tiny chamber of bamboo the tray to spin cocoons. अब जैसे क्या होता है कि जब वो कैटरपिलर्स को खाते हैं लगभग 25 से 30 दिन तक, देन वो अपना खाना रोक करके किसमें मूव करते हैं? चैम्बर में। किसके? बैम्बू ट्री के, जो बैम्बू ट्रे है उसके चैम्बर में मूव करते हैं और अपने आप को स्पिन करते हैं किसमें? कोकून में। स्मॉल रैक्स और twigs may be provided in the trees to which cocoons get attached. और मतलब उसमें जगह जगह ट्विग्स और वो दिए जाते हैं ताकि मतलब छोटे छोटे जो रैक्स होते हैं और ट्विग्स होते हैं, मतलब जिसमें क्या करें वो अपने आप को चिपका सकें। द कैटरपिलर और silk worm spin the cocoon inside which develop the silk moth. और वो उसके अंदर अपने आप को क्या कर लेते हैं, मतलब कुकुन में कन्वर्ट करते हैं उसके अंदर और अपने आप में डेवलप होते रहते हैं किसमें? सिल्क मॉथ में। Now processing silk. A pile of cocoon is used for obtaining silk fibre. The cocoons are kept under the sun और बॉइल्ड और एक्सपोज टू स्टीम। ठीक है, मतलब जो प्रोसेस होती है इसकी, प्रोसेसिंग ऑफ सिल्क होती है, क्या होता है? Pile of cocoon is use to obtaining silk fibre. इसको यूज़ किया जाता है सिल्क फाइबर के लिए। The cocoons are kept under the sun and boiled और expose to steam. The silk fibre separate out. अब इसमें से क्या होता है, जब वो बर्न होते हैं तो सिल्क फाइबर ऑटोमेटिक सेपरेट हो जाते हैं। The process of taking out threads from the cocoon for use as silk is called reeling of silk. अब जैसे कि इसको क्या कर, कहा जाता है, जो कुकुन से सिल्क को निकालना, ये कहलाता है reeling of silk. Reeling is done in the special machine which is unwind the threads of fibre of silk from the cocoon. अब वो उसको अनविंड कर देता है, मतलब जैसे वो घूम घूम के स्पाइरल हो जाता है तो उसको स्ट्रेट कर देता है। Silk fibre are the spun into silk thread which are woven into silk cloth by weavers. और सिल्क फाइबर जैसे मान के चलिए स्पुन मतलब एक तरह से उसके जो रेशे बन जाते हैं, रेशे को फिर वो वोवन करके यानी बुन करके उसको सिल्क काय में, सिल्क क्लोथ्स में कन्वर्ट कर देते हैं। कौन? वीवर जो बुनते हैं जिनको कपड़ों को, वो उससे काय में कन्वर्ट कर देते हैं सिल्क क्लोथ्स में। ठीक है, तो यहाँ पे ये आपका चैप्टर लगभग ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है, chapter number 3 fibre to fabrics.
ठीक है, अब आगे इसके कुछ कीवर्ड्स दिए हुए हैं। देखिए, कुकुन क्या होता है, जब वो उसको सिल्क में वो अपने आप को कन्वर्ट कर लेता है। फ्लीच क्या होता है, जैसे जो झुंड होता है किसका, भेड़ों का। फिर रीलिंग क्या होती है, रीलिंग मीन्स ये जो कोकोन होता है उसमें से सिल्क को निकालना। फिर आपको स्कोरिंग बताया था, ठीक है, सेरीकल्चर बताया था किसको पालना, ये सिल्क वॉर्म को पालना। सेरीकल्चर शेयरिंग होता है, मतलब शीप्स पे से क्या हटाना, उसके हेयर्स को हटाना। सिल्क मॉथ इंसेक्ट होता है, सिल्क वॉर्म बनता है। और सॉर्टिंग मीन्स अलग अलग करना, डिफ्रेंशिएट करना। Now what do you what you have learn, क्या क्या हमने पढ़ा। Silk come from the silk worm and wool is obtained from sheep. Silk कहाँ से मिलता है, सिल्क वॉर्म से, और वूल मिलता है कहाँ से, sheep, goat and yak. Hence silk and wool are animal fibre, इसलिए इनको हम एनिमल फाइबर कहते हैं। Second thing, the hair of camel, llama, alpaca and are also process to yield wool. अब जैसे हेयर ऑफ कैमल का है, लामा का है और अल्पाका का है, इसके भी हेयर को हम यूज़ करते हैं किसके लिए, वूल के लिए। In India mostly sheep are reared for getting wool. India में मोस्टली शीप्स को रियर किया जाता है किसके लिए, वूल के लिए। Sheep hair, sheep hair is sheared off from the body, scoured, sorted, dried, dyed, spun and woven into wool. मतलब शीप हेयर को क्या किया जाता है, पहले तो स्कोर किया जाता है, ठीक है, शॉर्ट किया जाता है, मतलब पहले तो शेयर्ड किया जाता है, मतलब शेयर्ड मीन्स क्या होता है, उसमें से निकाला जाता है, फिर स्कोर मीन्स उसको धोया जाता है, फिर उसको अलग अलग किया जाता है, फिर उसको सुखाया जाता है, फिर उसको कलर किया जाता है, और कलर करने के बाद उसको बुन दिया जाता है किसमें, वुल में। Silk worm are caterpillar of silk moth. Silk worm क्या होते हैं, कैटरपिलर्स होते हैं किसके, सिल्क मॉथ के। During their life cycle the worms spin cocoon of silk fibre. इनकी जो लाइफ साइकिल में होते हैं, जो ये वॉर्म्स रहते हैं, ये क्या करते हैं, कोकोन्स को स्पिन करते हैं। स्पिन मीन्स इसको गोले बनाते हैं, एक तरह से एक गोल बॉक्स बना लेते हैं अपने लिए। Silk fibre are made of protein. Silk fibre किससे बनता है, प्रोटीन से। Silk fibre from cocoons are separated out and reeled into silk thread. अब जैसे सिल्क फाइबर को क्या करा, करा जाता है, कोकोन्स को से सेपरेट किया जाता है और उसको रील्ड किया जाता है, मतलब उसके जैसे वो स्पिन रहता है तो उसको स्ट्रेट किया जाता है, किस क्या बनाने के लिए, सिल्क थ्रेड बनाने के लिए। Weavers weave silk thread only into silk cloth. अब जैसे जो वीवर्स होते हैं, वीवर क्या करते हैं, उसको जो बुन बुनने वाले जो रहते हैं वो सिल्क थ्रेड्स को क्या करते हैं, कपड़ों में कन्वर्ट कर देते हैं, कपड़ों में बुन देते हैं, ठीक है। सो इसी के साथ हमारा चैप्टर नंबर थ्री कंप्लीट हो गया होगा। I hope कि आपको सब समझ में आया होगा, और इसके जो नेक्स्ट चैप्टर हम नेक्स्ट वीडियो में अपलोड कर देंगे। सो वीडियो कंप्लीट करने से पहले जो भी स्टूडेंट हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। जहां आपको कुछ समझ में ना आया तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ भी सकते हैं। ओके, सो इसी के साथ हम आज का वीडियो यहाँ पे कंप्लीट करते हैं। So thank you so much.